तो दोस्तों नमस्कार, आज के मैच की अगर हम बात करें तो आज का जो ipl का मुकाबला है वो चेन्नई वर्सेस दिल्ली कैपिटल के बीच में होने वाला है, जो एम ए चिदम्बरम स्टेडियम और चेन्नई में होने वाला है। और अगर इस पिच की बात करें तो ये एक बैटिंग पिच है और स्पिनर्स के लिए काफ़ी अच्छा रहता है ये। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो चेन्नई बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है और अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रहा है। और अगर रिसेंटली फॉर्म की बात करें तो दिल्ली कैपिटल्स का भी रिसेंट का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो दोनों टीमों में काफ़ी अच्छे प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। तो आज के मैच में हम अपना विकेट कीपर सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं। तो विकेट कीपर में हम सबसे पहले चेन्नई की तरफ से डेविड कैनवे को लेने वाले हैं, जो चेन्नई की तरफ से और अपने टीम के सबसे हाईएस्ट स्कोरर हैं और अपने टीम से ओपनिंग करने वाले हैं ये। और दूसरे विकेट कीपर को हम सिलेक्ट करते हैं जो दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से फिलिप साल्ट को ले रहे हैं, जो ये भी अपने टीम के तरफ से ओपनिंग करने वाले हैं और पूरे मैच के दौरान, पूरे ipl के दौरान ये भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और काफ़ी अच्छा स्कोर कर रहे हैं ये भी। तो ये रहे आज के हमारे दोनों विकेट कीपर्स। अब हम अपने बैट्समैन को सिलेक्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डेविड वार्नर को लेंगे, जो दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से खेल रहे हैं और अपने टीम के सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर रही है। उन्होंने काफ़ी अच्छे रन लिए हुए हैं पूरे ipl के दौरान अपने पूरे टीम में। और अब हम दूसरे बैट्समैन को सिलेक्ट कर रहे हैं। हम चेन्नई की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ को लेने वाले हैं, जो कि ये भी चेन्नई की तरफ से हाईएस्ट रन स्कोरर है पूरे ipl के दौरान। काफ़ी हाईएस्ट स्कोर इन्होंने बनाया हुआ है अपने टीम की तरफ से पूरे ipl में। और तीसरा हम लेने वाले हैं शिवम दुबे को, जो रिसेंट का फॉर्म इनका भी देखा जाए तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं अभी। तो ये रहे हमारे तीनों बैट्समैन। हम तीन बैट्समैन को सिलेक्ट करने वाले हैं आज। Then हम आ जाते हैं ऑलराउंडर के सेक्शन पे। तो ऑलराउंडर में हम आज ऑलराउंडर में भी तीन ऑलराउंडर्स को लेने वाले हैं, जो काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है तीनों। तो सबसे पहले हम चेन्नई की तरफ से रविंद्र जडेजा को लेने जा रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छे बैट्समैन और बॉलर दोनों हैं ये। तो अब हम अपने दूसरे ऑलराउंडर को सिलेक्ट करते हैं, जो कि हम दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से मिचेल मार्श को ले रहे हैं, जो काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं ये भी और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर माने जाते हैं। और तीसरा हम यहाँ पे अपने ऑलराउंडर को सिलेक्ट कर अक्षर पटेल को, जो काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और हर मैच में इनका परफॉर्मेंस देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहता है और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर माने जाते हैं। बैटिंग और इनकी बॉलिंग दोनों काफ़ी अच्छी है।
Then हम आ जाते हैं बॉलर के सेक्शन पे। तो बॉलर के सेक्शन में हम सबसे पहले लेंगे दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से कुलदीप यादव को, जो रिसेंट का फॉर्म इनका देखा है तो काफ़ी अच्छा है और हर मैच में ये और रिसेंट के मैचेस में ये काफ़ी अच्छे विकेट्स ले रहे हैं। Then हम आ जाते हैं दूसरे अपने बॉलर को सेलेक्ट करते हैं चेन्नई की तरफ से तुषार देशपांडे को, जो पूरे ipl के दौरान काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर है ये अपने टीम के तरफ से पूरे ipl में, तुषार देशपांडे। और तीसरा हम ले रहे हैं चेन्नई की तरफ से एम तीक्षणा को। इनका भी देखा है तो रिसेंट के मैचेस में ये काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल और काफ़ी अच्छे विकेट्स इन्होंने भी लिए हुए हैं और काफ़ी बेहतरीन हमारा ये तीनों बॉलिंग का भी सेक्शन हमने ले लिया है, काफ़ी अच्छे बॉलर्स को लिया हुआ है। अब हम बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो यहाँ पे हम कैप्टन में लेने वाले हैं मिचेल मार्श को, जो दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से ऑलराउंडर हैं और काफ़ी अच्छे बैट्समैन माने जाते हैं और काफ़ी अच्छे बॉलर भी हैं, दोनों सेगमेंट में काफ़ी अच्छे बैट्समैन। और आज हम वाइस कैप्टन बनाने वाले हैं डेविड कैनवे को, जो चेन्नई की तरफ से हैं, विकेट कीपर है। और दोनों का कॉम्बिनेशन देखा जाए कैप्टन और वाइस कैप्टन का तो काफ़ी अच्छा है, दोनों काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। तो ये रही आज की हमारी पूरी की पूरी की टीम ग्रैंड लीग की। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, thank.